नमस्कार। हर इंसान की प्रॉब्लम होती कि यार क्रोध आए तो उस क्रोध को कैसे शांत करें। अक्सर लोगों का जो बहुत से सारे लोग होते हैं ना, उनको क्रोध बहुत खतरनाक होता है। उस क्रोध में वो क्या का क्या कर जाते हैं, क्या का क्या बोल जाते हैं, और उस क्रोध से वो परेशान रहते हैं। और जब वो क्रोध शांत होता है ना, तो उस क्रोध से वो अपने आप का न जाने कितना नुकसान कर लेते हैं और सामने वालों को क्या से क्या कह देते हैं। तो वो अक्सर यही लोगों से पूछते हैं कि हम हमारा क्रोध कैसे कम करें, क्रोध में हम हमारा नुकसान कैसे कम करें। हम क्रोध में बहुत कुछ कर जाते हैं और बाद में पता चलता है कि हमारा बहुत कुछ नुकसान हो गया है, हमारा बहुत कुछ लुट चुका है। बहुत से लोगों की क्रोध नाम की बीमारी होती है। आज अपन बात करेंगे कि क्रोध को कैसे शांत करें और क्रोध में ऐसा क्या करें कि आपका नुकसान बिल्कुल ना हो और क्रोध भी शांत हो जाए और आपका नुकसान भी ना हो। ऐसा क्रोध में क्रोध आए तब ऐसा क्या करना चाहिए, उसके बारे में आज अपन बात करें। सबसे पहले तो यह करना, जब भी आपको क्रोध आए तो एक बात ध्यान रखना, क्रोध जब भी आपको तेज क्रोध आए ना, तो उस क्रोध में आप अपने मुंह पर ताला लगा देना, सौगंध ले लेना, पानी का एक पानी को हाथ में लेकर सौगंध ले लेना कि जब भी क्रोध आए मैं बोलूंगा नहीं, मौन हो जाना, बिल्कुल मौन। और संकल्प लेना कि जब भी क्रोध मेरा शांत होगा ना, तब मैं वापस बोलना स्टार्ट करूंगा। अब आप कहोगे सर क्रोध आएगा तो हम बोलेंगे नहीं तो उससे क्या होगा? पता है आपको, जब इंसान को क्रोध आता है तो क्रोध में इंसान बोलता है, और क्रोध में इंसान क्या बोलता है पता है आपको? कोई अच्छे अच्छे मीठे मीठे वर्ड निकालता है क्रोध में? निकालता है क्या? क्रोध में इंसान क्या करता है? जोर जोर से चिल्लाता है। और एब्यूसिव वर्ड अधिकतर 99% के लोगों के मुंह से क्रोध में, एंगर में क्या निकलती है? गाली निकलती है। और वो गाली क्या निकलती है? माँ बाप तक की गाली निकलती है, भाई बहन तक की गाली निकलती है। अपने परिवार में कोई लड़ाई हो तो, दोस्तों में हो तो भी माँ बाप की गाली निकलती है, ऊट पटांग वर्ड निकलते हैं। और फिर क्या होता है, वही वर्ड सामने वाला इंसान को घायल कर देते हैं। पता है आपको, किसी इंसान को सिर्फ अस्त्रों से ही, सिर्फ लाठी से या किसी हथियार से ही घायल नहीं किया जाता है। किसी विद्वान व्यक्ति ने कहा है कि आपके शब्दों से भी सामने वाले व्यक्ति को घायल किया जा सकता है। अगर आप क्रोध में सामने वाले को तरह तरह के वर्ड कहोगे, मां बहन की गालियां कहोगे, ध्यान रखना, एक बात ध्यान रखना मेरी बात जीवन में, किसी व्यक्ति से आप लड़ाई कर लोगे ना तो वो साल, दो साल, पांच साल भूल जाएगा। लेकिन आप उसको क्रोध में अपमानित शब्द कहोगे, आप उसको एब्यूसिव वर्ड, आप उसको गाली कहोगे ना, आपके मुंह से, तो वह वर्ड वह व्यक्ति जीवन भर नहीं भूलेगा, वह जीवन भर याद रखेगा और आपसे बदला लेने की कोशिश करेगा। तो जब भी क्रोध आए तो कुछ मत करना, बस शांत हो जाना, मौन हो जाना, दस मिनट पंद्रह मिनट और घंटे भर के लिए। और जब भी आपका क्रोध शांत होना तब बोलना शुरू करना। जब क्रोध शांत होने के बाद आप बोलोगे ना तो ऑटोमेटिक आपका वही रूप, पहले वाला रूप आपके सामने आ जाएगा। जो आप पहले गाली नहीं निकालते थे, जो पहले आप अच्छे अच्छे बोलते थे ना, वही रूप आपके सामने आ जाएगा, आपका अपना। और आप जब क्रोध शांत हो जाओगे ना, अच्छे अच्छे वर्ड वापस लोगों से बोलो। तो जब भी क्रोध आए तो क्रोध में कुछ बोलना मत। सेकंड, जब भी क्रोध होना, जब भी आपके अंदर भयंकर क्रोध आ जाए किसी भी कारण से, तो उस वक्त कुछ भी काम मत करना, साइलेंट एक जगह पर बैठ जाना। अगर आप क्रोध में कुछ भी काम करोगे, या क्रोध में ड्राइविंग करोगे, या क्रोध में आप किचन में कुछ भी काम करोगे, या क्रोध में आप कोई अपना बिजनेस का कार्य करोगे, सॉलिड हंड्रेड परसेंट आपका वह कार्य सफल नहीं होगा, बिगड़ जाएगा। और नुकसान किसका होगा? आप स्वयं का। इसलिए किसी विद्वान ने कहा है कि जब भी क्रोध आए तो क्रोध में कुछ भी काम मत करना। एक घंटा, आधा घंटा, दो घंटा बैठना हो तो बैठ जाना, आप चुपचाप साइलेंटली बैठ जाना, बस एकदम साइलेंटली। और जैसे क्रोध होना, हाँ अब माइंड शांत है, अब मैं रिलैक्स हूं, तब काम करना। कुछ भी आप जो कर रहे हो वो काम करना। क्रोध में अगर आपने काम कर लिया ना तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड, एक सौ एक परसेंट आपका काम असफल होगा, आप उस काम में अनसक्सेस होंगे और आपका हंड्रेड परसेंट नुकसान होगा। तो ये दो बातें आप ध्यान रखना। अगर क्रोध से अपने आप का नुकसान बचाना है और सामने वाले का भी नुकसान बचाना है और सामने वाले की अगर उसका गुस्सा आपको झेलना है, तो आप ध्यान रखना, जब भी आपको गुस्सा आए तो गुस्से में कुछ बोलना मत और गुस्से में कुछ काम मत करना। ये दो चीजें आप कर लेना तो आपको गुस्सा भी शांत हो जाएगा और आप अपने नुकसान से भी बच जाओगे। इसीलिए क्रोध को शांत करने का सबसे बेहतर, मेरी नजर में इससे बेहतर कोई तरीका नहीं हो सकता। जब भी गुस्सा आए तो उस वक्त न तो बोलना है आपको, न कुछ काम करना है, शांत एक जगह बैठ जाना। जब आप लोगे कि हाँ यार अब मेरा गुस्सा शांत हो गया, अब मैं रिलैक्स हूं, अब मैं कुछ कर सकता हूं, अब मैं कुछ बोल सकता हूं, उस वक्त आप कुछ बोलना, आप कुछ काम करना। इसीलिए जब भी गुस्सा आए तो बस ये दो चीज आप कर लेना।